दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों वस्तुनिष्ठ जीएस संचय कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में प्रस्तुत है। कंप्यूटर एक परिचय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों ये वीडियो केंद्र और राज्य सिविल सेवा परीक्षाओं जैसे UPPCS, RO ARO, lower subordinate के साथ bank, SSC, railway, PET, TET और अन्य परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस वीडियो में हम कंप्यूटर आधारित प्रश्नों को अभ्यास के लिए सॉल्व करेंगे। प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम उसकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप प्रश्नों को आसानी से समझ सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, सिलिकॉन क्या है? ऑप्शन है आपका कंडक्टर, सेमीकंडक्टर, इंसुलेटर या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है सिलिकॉन सेमीकंडक्टर यानी अर्धचालक है और कंप्यूटर में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। दोस्तों सिलिकॉन एक अर्धचालक या सेमीकंडक्टर है। इसका प्रयोग कंप्यूटर के चिप बनाने में किया जाता है। सेमीकंडक्टर का जो प्रतिरोधकता होती है चालक कुचालक के बीच होती है। इसके अलावा दोस्तों सिलिकॉन के अलावा जर्मेनियम और सेलेनियम भी अर्धचालक होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, कंप्यूटर में आईसी क्या होता है? तो ये एकीकृत परिपथ यानी इंटीग्रेटेड सर्किट होता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। और आप देख सकते हैं ये प्रश्न कितनी बार परीक्षाओं में पूछा गया है। दोस्तों आप जान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर के संबंध में एकीकृत परिपथ या इंटीग्रेटेड सर्किट को micro circuit, microchip, silicon chip या चिप के नाम से जाना जाता है। यह एक अर्धचालक पदार्थ यानी सेमीकंडक्टर मटेरियल के अंदर बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक परिपथ होता है, जिसमें प्रतिरोध, संधारित्र आदि के अलावा डायोड, ट्रांजिस्टर आदि अर्धचालक अवयव निर्मित किए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब एक से अधिक व्यक्ति एक से अधिक कंप्यूटर पर एक ही समय में कार्य करते हैं तो किसकी आवश्यकता होती है? ऑप्शन है आपके लाइट पेन की, माउस की, डिजिटाइजर की या टर्मिनल की की। तो सही उत्तर है जब एक से अधिक व्यक्ति एक से अधिक कंप्यूटर पर एक ही समय में कार्य करते हैं तो टर्मिनल की आवश्यकता होती है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। टर्मिनल क्या है? तो आप जान लीजिए टर्मिनल एक डिवाइस है जिसके द्वारा एक से अधिक व्यक्ति कंप्यूटर पर कार्य कर सकते हैं। ये एक प्रकार का विद्युत यांत्रिक हार्डवेयर यानी इलेक्ट्रोमैकेनिकल हार्डवेयर होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, माइक्रो प्रोसेसर चिप के उस एरिया को कहते हैं जिसका प्रयोग उन निर्देशों और आंकड़ों के अस्थायी रूप से संचित करने के लिए किया जाता है। संभवतः प्रोसेसर जिनका प्रयोग करेगा उसे क्या कहेंगे? तो ऑप्शन है A L U, bus, cache, C P U या फ्लैश। तो सही उत्तर है कैश। देखिए, कैश या कैसे भी कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर चिप के उस एरिया को कैश कहते हैं जिसका प्रयोग उन निर्देशों और आंकड़ों को अस्थायी रूप से संचित करने के लिए किया जाता है जिसका संभवतः प्रोसेसर प्रायः प्रयोग करेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लॉजिक चिप का दूसरा नाम क्या है? तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। लॉजिक चिप का दूसरा नाम जो है माइक्रो प्रोसेसर है, याद रखिएगा। लॉजिक चिप एक प्रकार की माइक्रोचिप होती है जो कंप्यूटर प्रोसेसिंग के लिए प्रयुक्त होती है और इसको माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है। ये एकल इंटीग्रेटेड सर्किट पर सीपीयू के फंक्शंस को समाविष्ट करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिलिकॉन की परत चढ़ी इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के विकास का श्रेय किसको दिया जाता है? ऑप्शन है Charles Babbage, B Pascal, von Neumann, Robert Noyce या जे एच किल्बी। तो सही उत्तर है जे एस किल्बी को। दोस्तों, सिलिकॉन की परत चढ़ी इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के विकास का श्रेय जो है जे एस किल्बी को दिया जाता है। और याद रखिएगा, सिलिकॉन की परत चढ़ी इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के विकास का श्रेय जे एस किल्बी को जाता है, जिन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का निर्माण किया था और इन्हें वर्ष 2000 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, एकीकृत परिपथ या इंटीग्रेटेड सर्किट का आविष्कार किसने किया था? तो उत्तर है जैक किल्बी ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपकरण संभव हो सका है किसके प्रयोग से? तो ये प्रश्न बार-बार पूछा जाता है। और इंटीग्रेटेड परिपथ चिप्स यानी इंटीग्रेटेड सर्किट एक सूक्ष्म इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है। उन्नीस सौ उनसठ में अपने आविष्कार के बाद ये ट्रांजिस्टर के स्थान पर कंप्यूटरों में प्रयोग होने लगा और इंटीग्रेटेड सर्किट चिप्स यानी इंटीग्रेटेड सर्किट से ही आधुनिक कंप्यूटरों को छोटा या लघु रूप दिया जाना संभव हो सका है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिलिकॉन आमतौर पर प्रयुक्त होने वाला है क्या? तो उत्तर है अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर। दोस्तों, सिलिकॉन आमतौर पर प्रयुक्त होने वाला अर्धचालक है। अर्धचालक उन पदार्थों को कहा जाता है जिनकी विद्युत चालकता चालक और चालकों से कम किंतु अचालक जैसे कांच से अधिक होती है।
और सिलिकॉन की खोज स्वीडिश रसायन शास्त्री जोन्स जैकब बर्जेलियस ने की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, Indian Institute of Remote Sensing यानी भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये देहरादून उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूचना प्रौद्योगिकी संशोधन अधिनियम 2008 27 अक्टूबर को किस वर्ष में लागू हुआ था? तो उत्तर है 2009 में। दोस्तों, सूचना प्रौद्योगिकी या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अधिनियम 2008 में 27 अक्टूबर 2009 को प्रभावी हुआ था। अगला प्रश्न है, सूचना के नियंत्रण के अंतर्गत ऑपरेट करने वाली इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को स्वीकार कर सकती है, डेटा को प्रोसेस कर सकती है, आउटपुट प्रोड्यूस कर सकती है और भविष्य में प्रयोग के लिए परिणामों को स्टोर करती है, उसे क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है कंप्यूटर, ऑप्शन बी। ये देखिए, कंप्यूटर सूचना के नियंत्रण यानी कि इंफॉर्मेशन कंट्रोल के अंतर्गत संचालन करने वाली इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा को स्वीकार करने के साथ साथ डेटा को प्रोसेस कर सकती है, आउटपुट प्रोड्यूस करती है और भविष्य में प्रयोग के लिए परिणामों को संचित रखती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कंप्यूटिंग पावर को की दी गई मात्रा की लागत कंप्यूटर प्रौद्योगिकी में प्रगति के साथ नाटकीय ढंग से क्या हुआ है, उतनी ही रही है, अर्थव्यवस्था के साथ समानुपात में बदली है, बढ़ गई है, कम ज़्यादा हुई है या घट गई है? तो सही उत्तर है घट गई है। आप जान लीजिए, कंप्यूटिंग पावर की दी गई मात्रा की लागत कंप्यूटर प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी में प्रगति के साथ नाटकीय रूप से घटती गई है। अगला प्रश्न है, बुनियादी कंप्यूटर प्रोसेसिंग चक्र में क्या शामिल होता है? तो उत्तर है इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट। ये जो है कंप्यूटर का जो मुख्य प्रोसेसिंग या बुनियादी प्रोसेसिंग का कार्य है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए पद पीसीएक्सटी का आशय क्या है? तो आप जान लीजिए पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी, ये पीसीएक्सटी का अर्थ है। दोस्तों आईबीएम द्वारा मार्च उन्नीस सौ तिरासी में आईबीएम पीसीएक्सटी नामक कंप्यूटर बाजार में लॉन्च किया गया। इसका आशय है पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी। अगला प्रश्न है दोस्तों, उस नई तकनीक को क्या कहते हैं जो एक कृत्रिम दुनिया के सृजन की क्षमता प्रदान करती है और उसमें लोग परस्पर अंतःक्रिया भी करने लगते हैं? ऑप्शन है आपके दूरस्थ वास्तविकता, आभासी वास्तविकता, वैकल्पिक वास्तविकता या थ्री डी वास्तविकता। तो सही उत्तर क्या है? आभासी वास्तविकता। दोस्तों आभासी वास्तविकता या वर्चुअल रियलिटी वह तकनीक है जो एक कृत्रिम दुनिया के सृजन की क्षमता प्रदान करती है और उसमें लोग परस्पर अंतःक्रिया भी करने लगते हैं।
अगला प्रश्न है, ब्लू पैसिफिक क्या है? महत्वपूर्ण है, computer, mobile handset, internet vision या इनमें से कोई नहीं। तो ब्लू पैसिफिक कंप्यूटर है। दोस्तों, ब्लू पैसिफिक आईबीएम द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर है। ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनाया गया था। अगला प्रश्न है, अत्यधिक सूक्ष्म स्तर पर डिवाइसों का निर्माण करने के लिए नैनो स्ट्रक्चर के प्रयोग पर विचार करता है कौन? ऑप्शन देखिए, nano technology, micro technology, computer forensic, artificial intelligence या वेरी स्मॉल स्केल टेक्नोलॉजी। तो सही उत्तर है अत्यधिक सूक्ष्म स्तर पर डिवाइसों के निर्माण करने के लिए नैनो स्ट्रक्चर्स पर नैनो टेक्नोलॉजी के अंतर्गत विचार किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कंप्यूटर के क्षेत्र में उभर रही नवीन प्रौद्योगिकी क्या है? ऑप्शन देखिए, आईसी प्रौद्योगिकी, parallel processing system, semiconductor प्रौद्योगिकी या ट्रांजिस्टर। तो सही उत्तर है पैरेलल प्रोसेसिंग सिस्टम। दोस्तों, कंप्यूटर के क्षेत्र में एक नई प्रौद्योगिकी पैरेलल प्रोसेसिंग सिस्टम उभर रही है। अगला प्रश्न है, भारत में सूचना क्रांति यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जनक कौन माने जाते हैं? तो आप जान लीजिए, राजीव गांधी। अगला है, विकास के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकाधिक उपयोग रणनीति है किसकी? तो उत्तर है आंध्र प्रदेश सरकार की। दोस्तों, आप जान लीजिए, विकास के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकाधिक उपयोग जो है आंध्र प्रदेश सरकार की रणनीति है। अगला प्रश्न है, डेटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त इकाई कौन सी है? आपको बताना है, मेगाहर्ट्ज, संप्रतीक प्रति सेकंड, बिट प्रति सेकंड या नैनो प्रति सेकंड। तो सही उत्तर है बिट प्रति सेकंड। दोस्तों, ये डेटा के संप्रेषण की गति को मापने के लिए प्रयुक्त इकाई है। अगला प्रश्न है, बैंकों में पहली बार कंप्यूटर पर आधारित ऑटोमेटेड टेलर मशीन यानी एटीएम का प्रयोग कब हुआ था? तो आप जान लीजिए दोस्तों, बैंकों में पहली बार 27 जून उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। और यहाँ पर कोई भी ऑप्शन सही आपका नहीं है। दोस्तों, उन्नीस सौ सड़सठ में उत्तरी लंदन के बार्कलेज बैंक में इसका शुरुआत हुआ था। विश्व के पहले एटीएम के आविष्कारक जॉन सेफर्ड बैरन थे और निकटतम उत्तर 1970 को माना जा सकता है। अगला प्रश्न है, बिना तार के माउस कीबोर्ड का विकास किस वर्ष हुआ था? तो उत्तर है, बिना तार के माउस कीबोर्ड का विकास सन 2003 में हुआ था। अगला प्रश्न है, गणना यंत्र अबेकस का आविष्कार किसने किया था? आपको बताना है, चीन, भारत, अमेरिका या जापान। तो सही उत्तर है, चीन में गणना के लिए अबेकस यंत्र का आविष्कार हुआ था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कंप्यूटर से जुड़े किस व्यक्ति ने business at the rate of the speed of thought नामक पुस्तक लिखी है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है ये है बिल गेट्स। ऑप्शन ई आपका सही उत्तर हो जाएगा। बिल गेट्स ने कब? 1999। दोस्तों बिल गेट्स ने 1999 ने जो है ये संयुक्त पुस्तक है बिल गेट्स और कोलिंस हेमिंगवे की, और ये 1999 में लिखी गई थी। अगला प्रश्न है एसएमएस का अर्थ क्या है? तो ये है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस। याद रखिएगा एसएमएस का अर्थ शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निजी कंप्यूटरों की कार्यक्षमता समाप्त हो जाने पर उत्पन्न कचरे को क्या कहा जाता है? तो उत्तर है ई कचरा या इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। दोस्तों कोई भी ऐसा विद्युत या इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जो पुराना, टूटा फूटा, खराब या बेकार होने के कारण इस्तेमाल में न हो या फेंक दिया गया हो, उसे इलेक्ट्रॉनिक कचरा या ई वेस्ट कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल प्रोग्राम योग्य कंप्यूटिंग डिवाइस जिसका उपयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान गूढ़ लेखन को पढ़ने के लिए किया गया था, उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है analogue computer, super computer, difference engine या कालोसस। तो सही उत्तर है कालोसस, ऑप्शन डी। दोस्तों कालोसस ऐसा डिवाइस डिजिटल प्रोग्राम योग्य कंप्यूटिंग डिवाइस है जिसका उपयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन गूढ़ लेख को पढ़ने के लिए किया गया और इसका डिजाइन द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश वैज्ञानिक डॉक्टर एलन ट्यूरिंग ने अपने देश की फौज के लिए किया था। अगला प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज संस्करणों के साथ शामिल एक पूर्ण विस्तार क्षेत्र कूटलेखन यानी फुल वॉल्यूम एन्क्रिप्शन सुविधा है क्या? तो registry editor, task scheduler, BitLocker या डिफेंडर। तो सही उत्तर है बिटलॉकर। दोस्तों बिटलॉकर एक पूर्ण वॉल्यूम एन्क्रिप्शन सुविधा है जिसमें विंडोज विस्टा से शुरू होने वाले माइक्रोसॉफ्ट विंडोज संस्करणों के साथ शामिल है। इसे संपूर्ण वॉल्यूम के लिए एन्क्रिप्शन प्रदान करके डेटा की सुरक्षा के लिए डिजाइन किया गया है। डिफ़ॉल्ट के रूप में ये 128 बिट या 256 बिट कुंजी के साथ सिफर ब्लॉक चेनिंग या XTM मोड में AES encryption algorithm का उपयोग करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ई कॉमर्स क्या है आपको बताना है। ऑप्शन है कि कंप्यूटर उत्पाद को खरीदना और बेचना। इसके अलावा देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, वे उत्पाद और सर्विस खरीदना और बेचना जो दुकानों में उपलब्ध ना हो। तीसरा है कि अंतर्राष्ट्रीय वस्तुएं खरीदना और बेचना या फिर इंटरनेट की सहायता से उत्पाद और सर्विस खरीदना और बेचना। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है।
दोस्तों, आप जानते हैं ई कॉमर्स द्वारा इंटरनेट के माध्यम से उत्पाद और सर्विस को खरीदा बेचा जाता है। ई कॉमर्स के प्रयोग द्वारा कोई संस्था या संगठन न्यूनतम पूंजी के निवेश के साथ राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में अपने उत्पाद का विस्तार कर सकता है। ई कॉमर्स के जो उदाहरण हैं उसमें online shopping, electronic payment, online auctions, internet banking, online ticketing आदि शामिल है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुपरमार्केट, डिपार्टमेंटल स्टोर और रेस्टोरेंट आदि में प्रयोग में लाए जाने वाले कंप्यूटर किस टर्मिनल के नाम से जाने जाते हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर है पी ओ एस यानी पॉइंट ऑफ सेल। याद रखिएगा, पी ओ एस का फुल फॉर्म है पॉइंट ऑफ सेल। ये समय और स्थान को दिखाता है जहां पर भुगतान किया जाता है। सुपरमार्केट, डिपार्टमेंटल स्टोर और रेस्टोरेंट आदि में प्रयुक्त होने वाले कंप्यूटर पी ओ एस टर्मिनल के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, दिए गए कथन सही या गलत होने का निर्धारण दीजिए कीजिए। पहला कथन है कि कंप्यूटर की विभिन्न प्रकार के कार्यों को समान सटीकता और दक्षता के साथ करने की क्षमता को डिलिजेंस या कर्मठता कहते हैं, सही नहीं है। कंप्यूटर की बहुउपयोगिता नामक विशेषता यह सुनिश्चित करती है कि कंप्यूटर को थकान, एकाग्रता की कमी महसूस नहीं होती है। तो ए गलत, दो गलत, एक गलत और दो गलत, तो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों ये दोनों ही कथन गलत हैं क्योंकि कंप्यूटर के विभिन्न प्रकार के कार्यों को समान सटीकता और दक्षता के साथ करने की क्षमता को बहुउपयोगिता कहते हैं। कंप्यूटर की कर्मठता नामक विशेषता ये सुनिश्चित करती है कि कंप्यूटर को कोई थकान या एकाग्रता की कमी महसूस नहीं होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अबेकस का उपयोग किया जाता है कहाँ पर? तो उत्तर है व्यापारिक गणनाओं में, जोड़ में, घटाने में, तो इन सभी में जो है अबेकस का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, जब आप कोई टेक्स्ट एडिटर खोलते हैं तो कंप्यूटर स्क्रीन पर टिमटिमाता चिन्ह या ब्लिंकिंग सिंबल क्या कहलाता है? तो उत्तर है कर्सर। दोस्तों जब आप कोई टेक्स्ट एडिटर खोलते हैं और कंप्यूटर स्क्रीन पर टिमटिमाता चिन्ह कर्सर कहलाता है, इसे टेक्स्ट कर्सर या इंसर्शन पॉइंट भी कहा जाता है। कर्सर एक ऐसा संकेतक होता है जिसका उपयोग कंप्यूटर मॉनिटर या अन्य डिस्प्ले डिवाइस पर यूजर इंटरेक्शन के लिए वर्तमान स्थिति दिखाने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, डिजिटल भुगतान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भीम ऐप उपयोग करने वाले के लिए ये ऐप यूपीआई सक्षम बैंक खाते को से किसी धन का हस्तांतरण करना संभव बनाता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है कि यहाँ एक चिप पिन डेबिट कार्ड में प्रमाणीकरण के चार घटक होते हैं।
और भी भीम ऐप में प्रमाणीकरण के सिर्फ दो घटक, तो आप जान लीजिए ये आपका गलत है। सही उत्तर केवल एक सही है, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दोस्तों भीम या भारत इंटरफेस फॉर मनी एक यूपीआई आधारित इंटरनेट भुगतान इंटरफेस है जो एकल पहचान जैसे मोबाइल नंबर या नाम के प्रयोग द्वारा रियल टाइम में धन का हस्तांतरण संभव बनाता है। और भीम ऐप में प्रमाणीकरण या सत्यापन के तीन स्तर हैं। पहला स्तर डिवाइस आईडी और मोबाइल नंबर, दूसरा स्तर वह बैंक अकाउंट है जिसे यूजर भीम ऐप में लिंक करता है, जबकि अंतिम स्तर के रूप में यूपीआई पिन है जो किसी लेन देन को पूरा करने के लिए आवश्यक है। इसके विपरीत चिन पिन डेबिट कार्ड में प्रमाणीकरण के केवल दो घटक होते हैं। दूसरा कथन आपका सही नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस प्रकार के कंप्यूटरों का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन देखिए, super computer, mini computer, main frame या माइक्रो कंप्यूटर। तो सही उत्तर है माइक्रो कंप्यूटर, ऑप्शन डी। दोस्तों आजकल सर्वाधिक प्रयोग किए जाने वाले कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर कहलाते हैं। इसके अंतर्गत desktop computer, game console, laptop, notebook, tablet, computer, smartphone, PDA आदि आते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तीसरी पीढ़ी संगठक का संगणक का मुख्य इलेक्ट्रॉनिक अवयव है? तो आप जान लीजिए कि तीसरी पीढ़ी में समेकित परिपथ या इंटीग्रेटेड सर्किट्स का प्रयोग किया गया है। तीसरी पीढ़ी का विकास या प्रारंभ उन्नीस सौ चौंसठ से हुआ था। इसका मुख्य इलेक्ट्रॉनिक अवयव समेकित परिपथ है जो कई ट्रांजिस्टरों से युक्त एक उपकरण होता है। अगला प्रश्न है, किसी व्यवस्था के कंप्यूटरीकरण में आवश्यकता होती है किसकी? तो आप देखिए, किसी व्यवस्था के कंप्यूटरीकरण में उसको करने की दृढ़ इच्छा शक्ति, संबंधी वित्तीय संसाधन, जनशक्ति के प्रशिक्षण और एक अत्याधुनिक संरचना। तो इसमें सही है सभी चारों, यानी ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। कंप्यूटर अपनी शक्ति कहाँ से प्राप्त करता है आपको बताना है। अपनी गति से, शुद्धता से, स्मृति से या उपरोक्त सभी से। तो सही उत्तर उपरोक्त सभी से। दोस्तों कंप्यूटर बहुत तेज गति से गणनाएं करता है। माइक्रो कंप्यूटर मिलियन गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है और कंप्यूटर बहुत ही सूक्ष्म गणनाएं करने वाली मशीन है। ये जटिल से जटिल गणनाएं बिना किसी त्रुटि के करता है। कंप्यूटर की अपनी मुख्य और सहायक मेमोरी होती है जो कि कंप्यूटर के आंकड़ों को संचित करने में सहायता करती है। अगला प्रश्न है, ऐसा कौन सा द्वितीयक उपकरण के रूप में वर्गीकृत नहीं है आपको बताना है। तो इसमें से द्वितीयक उपकरण के रूप में कौन सा जो है दोस्तों ये विकसित नहीं है? तो सही उत्तर है परम। आप जान लीजिए कि परम को द्वितीयक उपकरण के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक द्वितीय भंडारक उपकरण या सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस या बाह्य भंडारण के रूप में भी जाना जाता है और द्वितीय संग्रहण में कुछ मेगाबाइट से लेकर पेंटाबाइट तक के डेटा का भंडारण किया जाना है और भंडारण की अनुमति होती है। ये डिवाइस लगभग सभी प्रोग्राम और एप्लीकेशन को कंप्यूटर पर संग्रहित कर लेते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, डिजिटल कंप्यूटर किसने विकसित किया था, आपको बताना है। तो सही उत्तर है डिजिटल कंप्यूटर का विकास संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये परियोजना है अनुपम। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी बी ए आर सी ने उन्नीस सौ इक्यानवे में समानांतर संसाधन या पैरेलल प्रोसेसिंग तकनीक पर आधारित सुपर कंप्यूटरों के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास प्रारंभ किया। समानांतर साधन पर आधारित प्रथम सुपर कंप्यूटर आठ सौ साठ बटे चार था, जो चार नोडों वाली प्रणाली थी। इसको उन्नीस सौ इक्यानवे में विकसित किया गया था। अनुपम श्रृंखला के सुपर कंप्यूटरों का उपयोग भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा जटिल संगणन और समस्याओं के हल में किया जाता है। अगला प्रश्न है, स्मार्ट कार्ड क्या है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है स्मार्ट कार्ड दोस्तों ये जो है एक प्रकार का माइक्रो प्रोसेसर कार्ड है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दोस्तों यहाँ पर देखिए चिप कार्ड, इसमें मेमोरी कार्ड, स्मार्ट कार्ड और माइक्रो प्रोसेसर होते हैं। और स्मार्ट कार्ड आप देख सकते हैं अनप्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड, स्पेसिफिक और मल्टी फंक्शनल होते हैं। अगला प्रश्न है, आईसी के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो सही उत्तर है ट्रांजिस्टरों की संख्या जो है ये आईसी के वर्गीकरण का आधार है। दोस्तों एकल चिप या सिंगल चिप में लगाए जा सकने वाले ट्रांजिस्टरों की संख्या के आधार पर आईसी को पांच प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है। इसमें small scale entry integration, medium scale integration, large scale integration और वी एल एस I यानी वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन तथा यू एल एस I यानी अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटी इंटीग्रेशन। और ये पांच प्रकार के आईसी के प्रकार हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सेलेरोन, पेंटियम और कोर क्रम प्रारूप हैं किसके? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर आपका हो जाएगा कि सेलेरोन, पेंटियम और कोर क्रम प्रारूप जो हैं ये आपका क्या है, आपको बताना है। तो ये आप जान लीजिए कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर के प्रकार हैं। सेलेरोन, पेंटियम और कोर कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर के प्रकार होते हैं। अगला अगला प्रश्न है, शासन के लिए कंप्यूटरों का प्रयोग को क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर है शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को जो है वो ई गवर्नेंस या इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, डेटा का एक वचन रूप क्या है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है डेटम। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है, डेटा का एक वचन डेटम है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चित्र संदेश निजी इनबॉक्स में कितने दिन तक रहेगा? तो सही उत्तर है चित्र संदेश निजी इनबॉक्स में कुल तीस दिनों तक रहेगा और इससे अधिक दिनों के चित्र गुप्त संदेश को सुरक्षित रखने के लिए उस संदेश को सेव करना अनिवार्य है।
ये प्रश्न देखिए, बहुत ही आसान सा प्रश्न है कि सिम का पूरा नाम क्या है? तो सब्सक्राइबर्स आइडेंटिटी मॉड्यूल, ये हमारे सामने आप देख सकते हैं कि सिम का पूरा रूप है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों, सिम शब्द जो है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल का लघु रूप है। यह एक एकीकृत परिपथ है जिसमें मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटरों पर मोबाइल टेलीफोनी के लिए आवश्यक सर्विस सब्सक्राइबर की संचित यानी स्टोर रहती है। अगला प्रश्न है, 100 मेगाहर्ट्ज क्लॉक आवृत्ति से युक्त एक माइक्रो प्रोसेसर की क्लॉक अवधि कितनी होगी? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? दोस्तों, सही उत्तर इसमें हो जाएगा टेन नैनो सेकेंड। दोस्तों, आप जान लीजिए कि 10 नैनो सेकेंड रहेगा 100 मेगाहर्ट्ज क्लॉक आवृत्ति से युक्त एक माइक्रो प्रोसेसर की क्लॉक अवधि। अगला प्रश्न है दोस्तों, आईसीटी का तात्पर्य क्या है? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है। आईसीटी का अर्थ है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशंस टेक्नोलॉजी। दोस्तों, आप जान लीजिए आईसीटी में सूचना प्रौद्योगिकी के साथ दूरभाष संचरण, प्रसारण मीडिया और सभी प्रकार के ऑडियो और वीडियो प्रक्रमण और संप्रेषण शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, सर्किट ब्रेकर वाला डिवाइस जो हार्डवेयर को पावर सोर्स से अलग करने और वोल्टेज स्पाइक से प्रोटेक्ट करने के लिए यूज होता है, उसे क्या कहते हैं? तो सही उत्तर है इसे सर्ज प्रोटेक्टर कहते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, सर्ज प्रोटेक्टर वह सर्किट ब्रेकर वाला डिवाइस है जो हार्डवेयर को पावर सोर्स से पृथक करने और वोल्टेज स्पाइक को से प्रोटेक्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसके द्वारा वोल्टेज के अनपेक्षित आकस्मिक उतार चढ़ाव से सिस्टम के हार्डवेयर को सुरक्षित किया जाता है। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंटर में जिस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है वो क्या है? ऑप्शन है micro technology, micro encapsulations, micro millimetric या माइक्रो एरे। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर माइक्रो एनकैप्सुलेशन। दोस्तों, माइक्रो एनकैप्सुलेशन जो है प्रौद्योगिकी के प्रयोग द्वारा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक प्रिंटर से प्रिंट प्राप्त किए जाते हैं। याद रखिएगा, माइक्रो एनकैप्सुलेशन प्रौद्योगिकी के प्रयोग द्वारा इलेक्ट्रॉनिक प्रिंटर से प्रिंट प्राप्त किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपग्रह सेवा प्रदाता है? आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? इंटेलसेट। दोस्तों, यूथ सेट रूस भारत के वैज्ञानिक प्रशिक्षण का कृत्रिम उपग्रह है। ओशियन सेट महासागरीय अनुप्रयोगों के लिए निर्मित जो है वो भारत की पहली जो है ये ओशियन सेट महासागरीय अनुप्रयोगों के लिए निर्मित है। एस्ट्रोसेट खगोलीय शोध को समर्पित भारत की पहली ऑब्जर्वेटरी है और इसका प्रक्षेपण 28 सितंबर 2015 को पीएसएलवी द्वारा किया गया था, जबकि इंटेलसेट एक संचार उपग्रह सेवा प्रदाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए डॉक्टर के द्वारा प्रयुक्त शब्द सी ए टी, तो सी ए टी का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटराइज्ड एक्सियल टोमोग्राफी। याद रखिएगा, कंप्यूटराइज्ड एक्सियल टोमोग्राफी का संक्षिप्त रूप है। इसमें मस्तिष्क का विभिन्न अक्षों से एक्स किरणों द्वारा छायाचित्र लेकर कंप्यूटर के माध्यम से विश्लेषण किया जाता है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, विद्या वाहिनी परियोजना किस किस पर बल देती है? ऑप्शन है कंप्यूटर शिक्षा पर, मूल्य शिक्षा पर, पर्यावरण शिक्षा पर या कौशल विकास पर। तो सही उत्तर है कंप्यूटर शिक्षा पर। दोस्तों, विद्या वाहिनी परियोजना कंप्यूटर शिक्षा और सूचना प्रौद्योगिकी पर बल देती है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। दोस्तों, वस्तुनिष्ठ जीएस संचय में आज एक ऑब्जेक्टिव टाइप के कंप्यूटर आधारित प्रश्नों में हमने कंप्यूटर एक परिचय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।